हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome करते हैं आपके अपने YouTube channel vegetable gardening Ajay पे। आज मैं आपके साथ discuss करूंगा कि किस तरीके से आप अपने सदाबहार प्लांट को हरा भरा रख सकते हैं और उसमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा flowering ले सकते हैं। अभी कम्प्लीटली देख सकते हैं हमारे जो सदाबहार के जो प्लांट है उसके लीफ भी काफ़ी हरे भरे हैं और उसमें काफ़ी तेज़ flowering भी हो रहा है। तो ये कैसे पॉसिबल हो सका, इसको आप किस तरीके से हरा भरा रखेंगे। साथ ही साथ इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि सदाबहार के पत्ते पीला होने के लिए या फिर इसको किस साइज़ के grow bags में लगाना चाहिए, या फिर हम इसका न्यू प्लांट लेना चाहते हैं तो इसका कटिंग किस तरीके से लगाएंगे, सीड से इसको किस तरीके से जर्मिनेट करेंगे, सारा कुछ जानकारी आज इस वीडियो में आपको कंप्लीट मिलने वाला है। साथ ही साथ मैं इसमें टिप्स दूंगा कि सर्दी के दिनों पे आप सदाबहार प्लांट को किस तरीके से रख सकते हैं और गर्मी के दिनों में आपको किस तरीके से अपने सदाबहार प्लांट को रखना है, किस तरीके से फर्टिलाइज देना है, कंप्लीट इस वीडियो में आप अभी देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि सदाबहार का जो प्लांट होता है उसको कितने साइज़ के पॉट में हमें लगाना चाहिए। तो मैं इसको ग्रो किया हूँ, आप कम्प्लीटली देख सकते हैं। ये जो है 24 इंच का पॉट है और इसमें मैंने कम्प्लीटली इसको ग्रो किया है। इसमें ओवरऑल जब मैं आपको दिखाऊंगा तो 1 2 3 4, चार ऐसे प्लांट मैंने लगा करके रखा और नीचे की तरफ से काफ़ी सारे जो छोटे छोटे प्लांट्स हैं वो बनता है, क्योंकि इनके जो सीड होते हैं, सदाबहार के जो सीड होते हैं वो ऑटोमेटिक जो है सॉइल पे गिरते हैं, उससे नया प्लांट फिर से प्रोपिगेट होता है। अब मैं सबसे पहले आपको चीज़ बताया कि किस तरीके से आप इसको पॉट में लगा सकते हैं, पॉट का साइज़ क्या होना चाहिए। तो पॉट का साइज़ जो है आप 8 इंच या फिर 10 इंच के पॉट में भी लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान देंगे जब 8 इंच और 10 इंच के पॉट में आप इसको ग्रो करेंगे तो उसमें 1 से 2 प्लांट ही लगाएंगे, इससे ज़्यादा प्लांट नहीं लगाएंगे। यदि आप इससे ज़्यादा प्लांट लगाएंगे तो आपको जो है इससे flowering कम देखने को मिलेगा और साथ ही साथ आपके प्लांट का जो डेवलपमेंट होता है वो भी कम आपको देखने को मिलेगा। तो कोशिश कीजिए बड़े से grow bags में लगाने का। अब मैं दूसरा टिप्स यहाँ में जाता हूँ कि आप अपने सदाबहार प्लांट को हरा भरा कैसे रख सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करें, जैसे अभी गर्मी के सीज़न है, गर्मी के सीज़न में हम लोग सदाबहार प्लांट को किस तरीके से हरा भरा रखेंगे। तो सदाबहार का जो प्लांट होता है वो गर्मी में हमें इसमें वाटरिंग करना है 2 टाइम। एक तो करना है सुबह जब सूर्योदय से पहले करना है, और दूसरा हम लोग इसमें वाटरिंग करेंगे सूर्यास्त के बाद, यानी कि बीच के इंटरवल में आप दोपहर में इसको वाटरिंग नहीं करेंगे। सूर्योदय से पहले आप इसमें पानी दे देते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर सूर्यास्त के बाद जो है आप इसमें वाटरिंग करेंगे। तो 2 टाइम आप इसको वाटरिंग करेंगे गर्मी के सीज़न पे। अब हम चले जाते हैं ठंडी के सीज़न पे। तो ठंडी के सीज़न पे हमें कब वाटरिंग करना है, ये सबसे बड़ी बात होता है, क्योंकि ठंडी के सीज़न पे क्या होता है कि हमारे सदाबहार प्लांट जो है उसके पत्ते जो है पीले पड़ने जाते हैं। क्यों पीले पड़ते जाते हैं वो भी मैं आपके साथ discuss करूंगा। तो ठंडी के टाइम जो है आपको वाटरिंग करना है 3 से 4 दिनों के इंटरवल के अंदर, यानी कि 3 से 4 दिनों के अंदर अंदर जो है आप अपने प्लांट को वाटरिंग करेंगे। पर डे वाटरिंग आपको ठंडी के सीज़न पे नहीं करना है। यदि आप पर डे वाटरिंग करेंगे तो आपके जो प्लांट है वो हरा भरा नहीं रह करके आपके पत्ते जो हैं वो पीले पड़ जाते हैं। क्योंकि हमारे बहुत बार व्यूअर हमसे पूछते हैं कि सदाबहार का जो प्लांट है वो पीले पड़ जाते हैं। तो 2 रीजन से पीले पड़ते हैं। एक तो होता है ओवर वाटरिंग। ओवर वाटरिंग से भी क्या होता है कि आपके प्लांट जो होते हैं उसके पत्ते पीले पड़ते हैं।
और दूसरा इसका सबसे बड़ा रीज़न होता है कि आपके प्लांट में किसी प्रकार का न्यूट्रिशन का कमी हो जा रहा है, तो वो न्यूट्रिशन का कमी की वजह से जो आपके प्लांट के जो लीफ हैं वो फोटोसिंथेसिस अच्छे से नहीं कर पाते हैं, जिस जिसकी वजह से आपके प्लांट हरे भरे नहीं रह पाते हैं। तो या मान लीजिए कि आप अपने प्लांट को जो है वाटरिंग अच्छे से कर रहे हैं, टाइम टू टाइम कर रहे हैं, इसके बावजूद जो है आपके प्लांट पीले पड़ जा रहे हैं, तो उसका क्या सॉल्यूशन है? तो उसका मैं एक ज़बरदस्त सॉल्यूशन यहाँ आपको बताऊंगा, इप्सम सॉल्ट का स्प्रे। तो इप्सम सॉल्ट का यदि आप अपने प्लांट पे स्प्रे करेंगे तो इसमें दो कंपोनेंट होता है, एक होता है मैग्नीशियम, एक होता है सल्फेट। मैग्नीशियम का जो काम होता है वह आपके प्लांट के जो लीफ होते हैं उसमें फोटोसिंथेटिक्स की प्रक्रिया को बढ़ा देता है, जिससे आपके प्लांट जो है पूरे हरे भरे रहते हैं। और सल्फेट का जो काम होता है कि आपके सॉइल के अंदर, प्लांट के सॉइल के अंदर यदि किसी प्रकार के कीट इंसेक्ट का अटैक हो गया हो तो उससे उसको मार देता है। अब हम बताते हैं कि आपको प्लांट के अंदर किस तरीके का फर्टिलाइज़र यूज करना और मैं किस तरीके का फर्टिलाइज़र यूज करता हूँ। जैसे कि आप यदि फर्स्ट टाइम सदाबहार को लगा रहे हैं, रिपोर्ट कर रहे हैं बड़े से पॉट के अंदर, इस तरीके से 24 इंच के पॉट के अंदर, तो उसमें जो सॉइल मिक्सचर लेंगे, आप सॉइल मिक्सचर लेंगे 50% गार्डन सॉइल और 50% जो है vermicompost. इसके अलावा आप अपने प्लांट को कब कब फर्टिलाइज कर सकते हैं, तो इसके अलावा ऐसे सदाबहार को बहुत कम न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि आपने अधिकतर देखा होगा कि कहीं दीवार से भी, जो पक्की की दीवार होती है, ईंट की दीवार होती है, उससे भी उग जाते हैं, क्योंकि इसको न्यूट्रिशन की बहुत ही कम ज़रूरत पड़ती है। तो आप इसको फर्दर फर्टिलाइज करेंगे, एक बार यदि आपने फर्टिलाइज किया तो फिर फर्टिलाइज़र करेंगे आप 2 महीने 3 महीने के बाद। तो मेरा जो अभी मैं फर्टिलाइज़र यूज करता हूँ वो देख सकते हैं, ये कम्प्लीटली इस तरीके का vermicompost है। तो vermicompost की मात्रा जो है आपको हर 2 से 3 महीने पे यूज करते जाना है अपने प्लांट के अंदर, जिससे आपके प्लांट जो है काफ़ी हेल्थी बने रहेंगे इस तरीके से। जैसे कि मैं आज यहाँ पे फर्टिलाइज़र यूज किया vermicompost, अब मैं इसको फिर से फर्टिलाइज करूँगा 2 से 3 महीने के बाद। ज़्यादा फर्टिलाइज़र भी देने से sadabahar plant मर जाते हैं, तो इसलिए कोशिश कीजिए कि इनको जो कम फर्टिलाइज़र चाहिए तो आप 2 से 3 महीने के अंदर अंदर इसको फर्टिलाइज करते रहेंगे। अब एक बात मैं बताता हूँ कि यदि इसके अलावा आपके पास vermicompost नहीं हो तो आप कौन सा इसको फर्टिलाइज़र डालेंगे। तो मैं जब vermicompost नहीं डालता हूँ तो उस टाइम मैं डालता हूँ यहाँ पे लिक्विड सीवेड एक्सट्रैक्ट, जो कि एक लिक्विड फर्टिलाइज़र है, सीवेड लिक्विड फर्टिलाइज़र है। इसका भी यूज़ हमें अपने प्लांट में करना है। तो इसका यूज कैसे किया जाता है, इसका यूज किया जाता है कि 50 एम एल जो लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है उसको 1 लीटर पानी पे मिला करके अपने प्लांट में जो है डायरेक्ट सॉइल में इसको मिक्स कर देना है। इसका स्प्रे नहीं किया जाता है, इसका जो है डायरेक्ट सॉइल में ऐड किया जाता है। यदि आप किसी प्रकार के गार्डन से रिलेटेड प्रोडक्ट जैसे कि vermicompost, liquid seaweed extract या फिर इप्सम सॉल्ट या फिर grow bag, किसी भी प्रकार के गार्डन से रिलेटेड प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो अभी जो आपको स्क्रीन पे हमारा WhatsApp नंबर दिख रहा है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कीजिए, आपको सभी चीज़ बेस्ट क्वालिटी का मिल जाएगा, वो भी कम दामों में। तो इतना छोटा सा टिप्स मैं आपको बताया कि किस तरीके से आप अपने sadabahar plant को हरा भरा रख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट कोई गार्डन का अपडेट लेकर के।